प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज की टॉपिक है स्थानीय मान। आज हम लोग स्थानीय मान पढ़ेंगे, प्लेस वैल्यू इसको अंग्रेजी में कहते हैं। देखिए, यहाँ पर एक संख्या दी गई है पांच लाख बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस। इसमें पांच इकाई है, दो दहाई है, आठ सैकड़ा है, दो हजार है, सात दस हजार है और पांच लाख है। इसमें यदि किसी अंक का हमें स्थानीय मान निकालना हो तो हम क्या करेंगे? इस संख्या में अगर मान लीजिए दो का स्थानीय मान निकालना हो तो दो दो जगह आया है, एक जगह पे आया है दहाई पे, अर्थात दो में दस से गुणा कर देंगे तो इसका स्थानीय मान निकल जाएगा। मतलब कि दो गुणे दस बराबर बीस होगा। जहां दो हजार के स्थान पर है, अर्थात दो में हम एक हजार से गुणा करेंगे तो जो उसका मान होगा आएगा दो गुणे एक हजार बराबर दो हजार, अर्थात दो का स्थानीय मान दो हजार होगा। जहां एक महत्वपूर्ण चीज दिया गया है, शून्य का स्थानीय मान प्रत्येक स्थान पर शून्य ही होता है। अगर मान लीजिए यहां आप यहाँ शून्य हो दो की जगह पे, तो दो में शून्य में जब एक हजार का गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। शून्य में किसी भी संख्या से जब हम गुणा करते हैं तो उसका मान जो है शून्य होता है, इसीलिए शून्य का स्थानीय मान प्रत्येक स्थान पर शून्य होता है। आइए इस संख्या को देखते हैं। यहां देखिए, हमें पांच का इस संख्या में कितनी बार पांच कितनी बार आया है, दोनों पांच किस स्थान पर हैं, इकाई और लाख के स्थान पर लिखे पांच के मान में कोई अंतर है? हाँ, यह अंतर उनके स्थानीय मान के कारण है। इकाई के स्थान पर आने वाला पांच यानी यह पांच का स्थानीय मान पांच गुणे एक बराबर पांच, चूंकि इकाई है तो एक से गुणा हुआ। लाख के स्थान पर आने वाले पांच का स्थानीय मान पांच गुणे एक लाख, एक के बाद पांच जीरो है, पांच गुणे एक लाख बराबर पांच लाख है। इसको इस प्रकार से भी दर्शाया जा सकता है, पांच लाख बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस में पहले पांच का स्थानीय मान पांच गुणे एक बराबर पांच और दूसरे पांच का स्थानीय मान पांच गुणे एक लाख बराबर पांच लाख। अब यहां कुछ उदाहरण दिए गए हैं, इनको स्वयं से करना है। यहां दिया गया है छह लाख तीस हजार पांच सौ इक्यासी, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख। इसमें तीन का स्थानीय मान निकालना है, तो हम देखेंगे कि तीन किस स्थान पर है। तो यहां देखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार। किस स्थान पे है? दस हजारवें स्थान पर है। तो हम यहाँ पर तीन लिखेंगे और गुणे दस हज़ार लिखेंगे। एक, दो, तीन, चार। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार। अब जब हम इसका गुणा करेंगे तो क्या? तीन सुनाए, शून्य। तीन सुनाए, शून्य। तीन सुनाए, शून्य। तीन सुनाए, शून्य। तीन करने तीन। कितना हो गया? तीस हज़ार हो गया तीन का स्थानीय मान। इसी प्रकार से दूसरी संख्या है आठ लाख बयालीस हज़ार तीन सौ दस। इसमें आठ का स्थानीय मान, तो आठ लाख, आठ किस स्थान पर है? लाखवें स्थान पर है। तो लिखेंगे आठ गुणे एक लाख, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख। अब आठ सुनाए शून्य, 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 आठ इकन्ने आठ। कितना हो गया? आठ का स्थानीय मान हो गया आठ लाख। तीसरी संख्या सात लाख तीन हज़ार दो सौ पंद्रह। अब इसमें शून्य का स्थानीय मान, शून्य जो है वो दस हज़ार के स्थान पर है, तो शून्य गुणे दस हज़ार बराबर हो जाएगा सुन सुनाए सुनना, सुन सुनाए सुनना, सुन सुनाए सुनना, सुन सुनाए सुनना और सुन सुनाए सुनना। कितना हो गया शून्य का स्थानीय मान? शून्य हो गया। इस प्रकार हम एक और चीज यहाँ समझेंगे, फेस वैल्यू, अंकित मान। किसी भी अंक का अंकित मान, फेस वैल्यू, उस अंक के मान के बराबर ही होता है तथा स्थान बदलने पर भी नहीं बदलता है, जबकि स्थानीय मान स्थान बदलने पर बदल जाता है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है चौवन हजार दो सौ पैंतीस, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, चौवन हजार दो सौ पैंतीस लिखा हुआ है। अब इसमें दो का स्थानीय मान देखिए, यहाँ दिखाएगा दो का अंकित मान कितना होगा? दो ही होगा, यानी दो जहाँ भी लिखा हो वो दो ही रहेगा, वो बदलेगा नहीं। तो अंकित मान फेस वैल्यू जो है वो हमेशा वही होता है जो, जो अंक होता है, और स्थानीय मान हमेशा स्थान बदलने के साथ बदलता जाता है। यहाँ के, किस स्थान पे दो है? इकाई दहाई सैकड़ा के स्थान पर है, तो इसका स्थानीय मान हो गया दो गुणे सौ। कितना हो गया? दो गुणे सौ बराबर दो सौ।
दो गुणे सौ बराबर सौ दूनी दो सौ। तो यहाँ इसका स्थानीय मान हो गया दो का दो सौ। इस प्रकार से हम किसी भी संख्या में किसी अंक का स्थानीय मान निकाल सकते हैं। धन्यवाद।